Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम साइंस की 1000 MCQ की सीरीज़ चला रहे हैं, जिसका यह पार्ट दसवां है। इसके पहले ऑलरेडी मैंने नौ पार्ट Online Study Point के प्लेलिस्ट में अपलोड कर रखे हैं। यदि आप लोगों ने उन पार्ट्सों को नहीं देखा है तो Online Study Point के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। दोस्तों, सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। छिली हुई सब्जियों को धोने में कौन सा विटामिन निकल जाता है? तो दोस्तों, यह विटामिन निकलता है विटामिन सी। और विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? कई बार मैंने बताया है, तो एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन सी का नाम है, रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल। और जो विटामिन सी है, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो दोस्तों स्कर्वी। कई बार पूछा जाता है, विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो वह है रेटिनॉल। और विटामिन डी का, तो दोस्तों विटामिन डी का रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल, कई बार मैंने बताया है। और विटामिन के रक्त का थक्का बनने में मदद करता है। और रेटिनॉल है विटामिन ए का रासायनिक नाम। और ये भी पूछा जाता है कि रतौंधी किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो दोस्तों रतौंधी होता है विटामिन ए की कमी के कारण। और रिकेट्स, रिकेट्स का नाम भी कई बार पूछा जाता है। तो दोस्तों रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी के कारण, यह भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में से मिठास आती है? तो दोस्तों यह आती है लैक्टोज की उपस्थिति के कारण। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में यानी कि किस प्रकार का प्रकाश सबसे अधिक प्रभावशाली होता है? तो दोस्तों यह होता है लाल रंग का प्रभाव। लाल रंग का जो प्रकाश है सबसे अधिक प्रभावशाली होता है। और यदि सबसे कम की बात की जाए तो सबसे कम होता है बैगनी रंग का प्रकाश, जो सबसे कम प्रभावशाली होता है, और सबसे अधिक लाल, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक नहीं है। ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ आवश्यक नहीं है पूछा जा रहा है, तो इसमें क्या आवश्यक नहीं है दोस्तों? यह है सोडियम। और सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तो कई बार मैंने बताया है, सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है ग्यारह और इसे प्रदर्शित किया जाता है एन ए से, ये भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक लोहा पाया जाता है, तो सबसे अधिक लोहा किसमें पाया जाता है? दोस्तों यह पाया जाता है हरी सब्जियों में। और हरी सब्जियों में भी मेथी के पत्तों में सर्वाधिक लोहे की मात्रा होती है, यह भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश जब प्रिज्म में से गुजरता है तो कौन सा वर्ण सबसे कम विचलित होता है? तो दोस्तों सबसे कम विचलन वाला रंग है लाल रंग। और यदि सबसे अधिक विचलन पूछा जाए तो वह होता है बैगनी रंग। जब श्वेत प्रकाश है जब प्रिज्म से गुजरता है तो बैगनी रंग का विचलन सर्वाधिक और लाल रंग का विचलन सबसे कम होता है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रंग की सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य है? तरंग दैर्घ्य यानी कि वेवलेंथ किस रंग की है? तो दोस्तों यह होती है लाल रंग के तरंग की। कौन से? लाल रंग के तरंग की। और सबसे कम तो यह होती है बैगनी रंग के तरंग की। बैगनी रंग का तरंग दैर्घ्य सबसे कम होता है और लाल रंग का तरंग दैर्घ्य सर्वाधिक होता है। और लाल तरंग दैर्घ्य के कारण लाल रंग का प्रकाश काफ़ी दूर तक दिखाई देता है, इसलिए आप लोगों ने देखा होगा जो सिग्नल होता है वह लाल रंग के बनाए जाते हैं। जो सिग्नल आप देखते हैं ट्रैफिक में वह लाल रंग के बनाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मैक संख्या यानी कि मैक नंबर एक से अधिक हो, यानी कि मैक संख्या जब एक हो, जब मैक संख्या एक हो तो ध्वनि का क्या कहा जाता है? तो दोस्तों जब मैक संख्या एक होती है तब ध्वनि को कहा जाता है ध्वनिक। और इसके बारे में मैं एक चीज़ बता दूं, मैक संख्या जो होती है किसी विमान के वेग और ध्वनि के वेग के अनुपात को कहते हैं। और जब मैक संख्या एक होती है इसका मतलब यह है कि जब वस्तु का वेग ध्वनि के वेग के बराबर होता है और वस्तु द्वारा उत्पन्न ध्वनि को ध्वनिक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ध्वनिक, जब मैक संख्या एक होती है तो। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जब एक से ज़्यादा होती है मैक संख्या, तो दोस्तों जब मैक संख्या एक से ज़्यादा होती है तो पिंड की चाल पराध्वनिक चाल कहलाती है। क्या कहलाती है? पराध्वनिक चाल यानी कि सुपरसोनिक चाल। और यदि पाँच से ज़्यादा हो तो वह कहलाती है अति पराध्वनिक यानी कि हाइपरसोनिक। यदि एक है तो ध्वनिक, यदि एक से ज़्यादा है तो पराध्वनिक यानी कि सुपरसोनिक, और यदि पाँच से ज़्यादा है तो अति पराध्वनिक यानी कि हाइपरसोनिक। ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, centre for DNA fingerprint diagnostic यह कहाँ है, यानी कि सीडीएफडी कहाँ स्थित है दोस्तों? यह है हैदराबाद में। कहाँ स्थित है यह? यह हैदराबाद में स्थित है। और हैदराबाद के बारे में मैंने आपको कई बार बताया है, हैदराबाद दोस्तों स्थित है मूसी नदी के किनारे, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन के निर्माण में आधारभूत इकाई है। तो दोस्तों अमीनो अम्ल है, जो अमीनो अम्ल है is the basic unit in the manufacture of proteins, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों यह होती है 20 अमीनो अम्ल की आवश्यकता। इसमें भी मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो 20 अमीनो अम्ल होते हैं उसमें से जो 10 होते हैं उसमें से 10 अम्ल का संश्लेषण लीवर के द्वारा होता है। किसके द्वारा? लीवर के थ्रू। और जो 10 अम्ल बच जाते हैं तो 10 अम्ल को आहार में होना उपस्थित, यानी कि आहार में उपस्थित होना मस्ट है इनका, कि 10 हैं जो हमारे आहार यानी जो हम खाते हैं उसमें उपस्थित होने चाहिए, और जो 10 अम्ल हैं उनका संश्लेषण लीवर के थ्रू होता है, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? तो दोस्तों, डीएनए संश्लेषण यानी कि डीएनए सिंथेसिस, इसका प्रतिपादन किया गया था आर्थर कॉर्नबर्ग के द्वारा। और इस काम के लिए उन्हें 1959 में चिकित्सा विज्ञान का नोबेल प्राइज भी प्रदान किया गया था। क्या नाम है इनका? आर्थर कॉर्नबर्ग। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन का आकार, सॉरी यहाँ जिन लिखा है, यहाँ पे इसे मैं पीडीएफ में मॉडिफाई कर दूंगी। जीन का आकार क्या होता है दोस्तों, यानी कि साइज, यह होता है सर्पाकार का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जांच एक बच्चे के पिता का निर्धारण करती है? तो दोस्तों उस जांच का नाम है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर हरगोविंद खुराना को किसके लिए नोबेल प्राइज़ मिला था? तो दोस्तों इन्हें मिला था जेनेटिक खोज के लिए और प्रोटीन संश्लेषण में जीनों के कार्यों के निर्धारण हेतु। और कब मिला था? 1968 में। जो हरगोविंद खुराना है दोस्तों, यह भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक थे, यह भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए का मूल मात्रक है। तो दोस्तों डीएनए का मूल मात्रक क्या है? तो यह है न्यूक्लियोसाइड्स, ये आप याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं, यानी कि सुसाइड बैग। दोस्तों यह कहा जाता है लाइसोसोम को। और एक चीज़ आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि लाइसोसोम का निर्माण कहाँ होता है? दोस्तों लाइसोसोम का निर्माण होता है गोल्जी काय में। और एक चीज़, लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो दोस्तों लाइसोसोम की खोज की गई थी सी डी डुवे के द्वारा, ये भी आप याद रखिएगा। और माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में मैंने कई बार आपको बताया है, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली गृह भी कहते हैं, यानी कि कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को, यह भी आप याद रखिएगा। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तक है एक, यानी कि टिश्यू क्या है आपको बताना है। तो दोस्तों यह एक समान कोशिकाओं का समूह है, ऐसी कोशिकाओं का समूह जो संरचना, आकृति, उत्पत्ति व कार्य में एक समान होती है, तो इन्हीं कोशिकाओं का समूह है उत्तक यानी कि टिश्यू। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका एक सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है? तो दोस्तों यह है माइकोप्लाज्मा, और इसे जोकर ऑफ प्लांट किंगडम भी कहते हैं। जोकर ऑफ प्लांट किंगडम, ये आप याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है। और एक चीज़, जो ये माइकोप्लाज्मा होता है इसके पास कोशिका भित्ति नहीं होती है, यह भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, परागण यानी कि पॉलिनेशन के लिए निम्न में से कौन सा तत्व आवश्यक नहीं है पूछा जा रहा है। तो दोस्तों इसके लिए आग की आवश्यकता नहीं होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं? तो दोस्तों इस पौधे का नाम है साइकस। साइकस जीवित जीवाश्म कहलाता है। क्या कहलाता है? जीवित जीवाश्म, और इसमें बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाशपाती में कौन सा भाग खाया जाता है? नाशपाती यानी कि पियर। तो दोस्तों इसमें खाया जाता है गुदगुदा पुष्पासन, इसका खाने योग्य भाग है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्याज में खाद्य भाग है, यानी कि प्याज का कौन सा पार्ट हम खाते हैं, यानी खाया जा सकता है? दोस्तों यह है तना। और एक चीज, प्याज जो है भूमिगत रूपांतरित तना होता है, जिसे सल्क कंद या तो इंग्लिश में कहें तो इसे बल्ब कहते हैं, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण में लेग हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? तो दोस्तों इसका कार्य होता है ऑक्सीजन एब्जॉर्प्शन, यानी कि ऑक्सीजन का अवशोषण, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सहजीवी नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है? तो यह है दोस्तों राइजोबियम। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? तो यह एक बैक्टीरिया के द्वारा खट्टा होता है और उस बैक्टीरिया का नाम क्या है? लैक्टोबैसिलस। इस बैक्टीरिया का नाम आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचआईवी द्वारा होने वाला रोग है, तो यह है दोस्तों एड्स। और एचआईवी की फुल फॉर्म क्या होती है? एचआईवी की फुल फॉर्म होती है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। क्या होता है? ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। और एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। तो ये दोनों फुल फॉर्म आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, खसरा निम्नलिखित में से किसके संक्रमण के कारण होता है? तो यह होता है दोस्तों एक वायरस के कारण, यानी कि विषाणु के कारण। और उस विषाणु का नाम क्या है? तो मुरबली वायरस के कारण खसरा का संक्रमण होता है, यह भी आप याद रखिएगा। और इससे प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है यदि पूछा जाए तो इससे पूरा शरीर यानी कि पूरी बॉडी प्रभावित होती है। किससे? खसरा से, ये भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो शैवालों की कोशिका भित्ति बनी होती है सेल्यूलोज की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबूदाना किससे बनाया जाता है? तो साबूदाना बनाया जाता है जुनेपेरस से, ये भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, धनिया में उपयोगी अंश होता है, तो उपयोगी अंश कौन सा है धनिया का? यह है पत्ते व सूखे फल। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? तो यह होता है प्रारंभ मुंह में, यानी कि मुंह से स्टार्ट होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। यह कितना पाया जाता है? यह लगभग 65% पाया जाता है। और कार्बन, कार्बन कितना पाया जाता है? यह पाया जाता है लगभग 18%। और जो नाइट्रोजन होता है वह लगभग पाया जाता है 3%। और कैल्शियम है जो पाया जाता है लगभग 1.4%। तो यह भी आप याद रखिएगा, सारे ही इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा पाया जाता है ऑक्सीजन 65%। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन कहाँ पचता है? तो यह पचता है छोटी आंत में, ये भी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य को रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है? तो यह मीठा क्यों लगता है? देखिए, रोटी चबाते समय लार ग्रंथियों से लार का स्त्राव होता है और आप सभी जानते हैं लार में टायलिन एंजाइम होता है, मैंने कई बार बताया है। यदि आपसे पूछा जाए टायलिन एंजाइम कहाँ होता है तो वह लार में होता है। तो जो टायलिन एंजाइम होता है यह रोटी में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट को माल्टोज में बदल देता है। किसमें? माल्टोज में। और माल्टोज जो है शक्कर होने के कारण मीठी लगती है, इसलिए रोटी चबाने पर हमें मीठे का स्वाद आते हैं। इसका रीज़न यही है। तो इसका आंसर क्या होगा? कार्बोहाइड्रेट शक्कर में परिवर्तित हो जाती है। ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी माध्यम का ताप बढ़ता है तो उस माध्यम में प्रकाश का वेग आपको बताना है, यानी कि वेलोसिटी ऑफ लाइट क्या हो जाती है। तो दोस्तों देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ कि प्रकाश का वेग ताप पर निर्भर नहीं करता है, यानी कि प्रकाश के संचरण के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ताप बढ़ने पर भी प्रकाश का वेग अपरिवर्तित रहता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अपरिवर्तित। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज का संबंध किस देश से है? तो दोस्तों इनका संबंध है ग्रीस से, यानी कि यूनान से, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन मीटर किसका मात्रक है? दोस्तों यह मात्रक होता है ऊर्जा का, ये आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैटिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में शामिल है, तो क्या शामिल है? दोस्तों यह शामिल है केशिकी अभिक्रिया परिघटना, यानी कि कैपिलरी रिएक्शन फिनोमेनन। यह सहायक होता है बेटिंग पेपर द्वारा स्याही के सोखने में, यह शामिल है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉक्साइट किसका अयस्क है? मैंने पिछले ही वीडियो में बताया है आपको। यदि आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और ये वीडियो कैसा लगा यह भी बताइएगा, और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.